हेलो बच्चों नमस्कार। विज्ञान का महत्वपूर्ण प्रश्न जो हर साल पूछा जाता है और 2023 यानी कि कल 27 February को आप लोगों के पेपर में ये सारे क्वेश्चन जो यहाँ पर मैं आप लोगों को दे रही हूँ, सारे के सारे क्वेश्चन आपके पेपर में मिलने वाले हैं। तो कहने का अर्थ है कि आपके यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन मैं दे रही हूँ सारे आपके पेपर में फंसेंगे। तो सबसे पहले सारी चीज़ों को छोड़कर सबसे पहले आपको ये important question को देखना है और बस, ठीक है, बस आप लोगों ने पढ़ा होगा, बस यहाँ पर रिपीट कर लीजिए कि हाँ ये क्वेश्चन सच में आने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं ऑप्शनली क्वेश्चन, उसके बाद आपका लघु उत्तरी क्वेश्चन होगा, दीर्घ उत्तरी होगा, अति लघु उत्तरी होगा, सारे क्वेश्चन आप लोगों को कराऊंगी जो कल आपके क्वेश्चन पेपर में पूछे जाने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन जो है पर प्रयोग किया जाए तो बल्ब की शक्ति कितनी है। तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिया गया है। एक गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या 30 सेमी है, इसकी फोकस दूरी होगी। तो यहाँ पर इसकी जो है फोकस दूरी होगी, यहाँ पर देखिए 30 सेमी इसकी वक्रता त्रिज्या है। अब यहाँ पर इसका फोकस दूरी, यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, 10 सेमी या फिर 30 सेमी, 15 सेमी और 60 सेमी। तो आपको यहाँ पर 15 सेमी पर टिक लगा देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, और ध्यान रखिएगा जैसे आप लोगों का कला पूरा क्वेश्चन फंसा है वैसे ही आपका विज्ञान का पूरा क्वेश्चन फंसेगा। आप लोग पेपर देकर आओगे, कहोगे कि हाँ सच में मैम आपने जो क्वेश्चन कराया था सच में वही क्वेश्चन बोर्ड पेपर में आए हुए हैं। तो इसको ध्यान से पढ़ लीजिए। वैद्युत ऊर्जा का मात्रक है, तो यहाँ पर वैद्युत ऊर्जा का जो मात्रक है वह क्या है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, वोल्ट, वाट, किलोवाट, किलोवाट घंटा। तो यहाँ पर वैद्युत ऊर्जा का जो मात्रक होता है वह किलोवाट घंटा होता है, ठीक है, किलोवाट घंटा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक किलोवाट घंटा में कितने जूल होते हैं। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों ऑप्शन में से कौन सा सही ऑप्शन होगा, तो यहाँ पर जो है यह ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कांच का अपवर्तनांक अधिकतम होता है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हैं, ठीक है, लाल रंग के लिए, पीले रंग के लिए, बैगनी रंग के लिए, हरे रंग के लिए। तो यहाँ पर आपको बैगनी रंग के लिए ऑप्शन पर टिक कर देना है। अगला क्वेश्चन देखिए, एक गतिमान, एक गतिमान इलेक्ट्रॉन उत्पन्न करता है। तो एक गतिमान इलेक्ट्रॉन क्या उत्पन्न करता है, तो सभी बच्चे जो है इसको ध्यान से, क्योंकि बहुत क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो इसको ध्यान से देखेंगे। तो यहाँ पर एक गतिमान इलेक्ट्रॉन जो है वैद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र दोनों उत्पन्न करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक लेंस से 0.2 मीटर दूरी पर रखी हुई है। एक लेंस से 0.2 मीटर दूरी पर रखी वस्तु के आभासी प्रतिबिंब का आवर्धन 0.5 है। यह लेंस होगा तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला 0.1 मीटर फोकस दूरी का अवतल लेंस और दूसरा जो है 0.2 मीटर फोकस दूरी का अवतल लेंस, 0.1 मीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस और 0.2 मीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस। तो यहाँ पर आपको जो है 0.2 फोकस दूरी का उत्तल लेंस पर टिक कर देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अनंत एवं उत्तल दर्पण के ध्रुव P के बीच रखी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ और किस प्रकृति का होगा? तो यहाँ पर भी चार ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है, चार ऑप्शन दिए गए हैं। अब देखिए, पहला है दर्पण के पीछे P एवं F के बीच आभासी एवं सीधा, दूसरा है दर्पण के पीछे P एवं F के बीच आभासी एवं उल्टा, तीसरा ऑप्शन है दर्पण के पीछे सॉरी दर्पण के सामने वास्तविक एवं सीधा, और चौथा है दर्पण के सामने आभासी एवं सीधा, यहाँ एफ फोकस है, ठीक है, फोकस दूरी है। तो यहाँ पर आपको पहला जो ऑप्शन है दर्पण के पीछे पी एफ के बीच आभासी एवं सीधा, यह ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निर्वात में, ठीक है, निर्वात में प्रकाश की चाल थ्री इंटू निर्वात में प्रकाश की चाल तीन गुणे दस घाते आठ मीटर सेकेंड है, तो कांच जिसका अपवर्तनांक वन पॉइंट फाइव है में प्रकाश की चाल होगी। तो यहाँ पर प्रकाश की चाल क्या होगी? चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों ऑप्शन में से पहला है यहाँ पर देखिए, पहला आपका ये है, लेकिन इसमें सही ऑप्शन जो है वह ये है टू। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी वस्तु का आभासी सीधा और बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए वस्तु को उत्तल लेंस के सामने रखते हैं, वस्तु को उत्तल लेंस के सामने रखते हैं। अब यहाँ पर आपको फोकस बताना है कैसे। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला लेंस के मुख्य फोकस पर, लेंस के मुख्य फोकस पर यहाँ देखिए। दूसरा है फोकस दूरी के दोगुनी दूरी पर, तीसरा है अनंत पर, चौथा लेंस के प्राकृतिक केंद्र और प्रथम मुख्य फोकस के बीच में। यही ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, इसी को टिक करिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अब देखिए हम लोग आ चुके हैं अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन, ठीक है। अब हम लोग करेंगे अति लघु उत्तरीय ऑप्शनली क्वेश्चन हो गए। ये क्वेश्चन जो है वायरल क्वेश्चन है जो हर साल आते हैं, तो आप लोग इसको रट लीजिए, ठीक है। चाहे आप रटिए, अगर आपको आता है फिर तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं आता है तो इसको ज़रूर देख के देख कर जाइएगा पेपर देने के लिए, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन।
तो यहाँ पर देखिए आप क्वेश्चन बैंक लिए होंगे, उनमें से ये क्वेश्चन निकाल कर आप लोग थोड़ा थोड़ा रट लीजिए, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निकट दृष्टि दोष क्या है, इसके क्या कारण है, इसके निवारण की विधि सचित्र समझाइए। सचित्र समझाइए यानी कि आपको चित्र भी बनाना है इसका और उसको समझाना भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, दूरदृष्टि दोष क्या है, इसका निवारण कैसे किया जाता है। आप पेपर उठाकर देखो, एक जो है उन्नीस का, बीस का और बाईस का, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है सभी में पूछा गया है, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये 2023 में भी पूछा जाएगा, जब तीन साल से लगातार ये क्वेश्चन पूछा रहा जा रहा है तो इस क्वेश्चन में बहुत ही खास बात है, यानी कि यह इस बार पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, स्वच्छ आकाश का रंग नीला क्यों होता है? तो इसको भी आप उठाकर पेपर देखना, ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा फेमस है, यह भी बहुत ज़्यादा पूछा गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब किस प्रकार का बनता है? उत्तल दर्पण के दो व्यवहारिक उपयोग लिखिए। यहाँ पर जितने क्वेश्चन मैं आपको दे रही हूँ सारे क्वेश्चन लगातार क्वेश्चन पेपर में पूछे गए हैं, तो सारे के सारे क्वेश्चन आप लोगों को तैयार करना है। बहुत क्वेश्चन नहीं दे रही हूँ, सिर्फ सभी में आपको अति लघु उत्तरी में पाँच, लघु उत्तरी में पाँच और दीर्घ उत्तरी में पाँच क्वेश्चन दे रही हूँ और सारे क्वेश्चन आपके बोर्ड पेपर में छपे हुए मिलेंगे आपको। उसके बाद यहाँ पर देखिए 1.5 वोल्ट के एक सेल का आंतरिक प्रतिरोध ओम है, इस सेल द्वारा प्राप्त अधिकतम धारा का मान क्या होगा? इसको भी तैयार कर लीजिएगा। ये सारे दो दो नंबर के क्वेश्चन हैं, ठीक है। ये सभी जो मैं आपको यहाँ पर अति लघु उत्तरी दिखा रही हूँ, ये दो दो नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। श्वेत प्रकाश के विक्षेपण से आप क्या समझते हैं, इसको तैयार कर लीजिएगा। वैद्युत विभव तथा वैद्युत विभवांतर की परिभाषा तथा इनके मात्रक लिखिए। उसके बाद आ गया आपका लघु उत्तरीय क्वेश्चन, अति लघु उत्तरीय हमने कर लिए, अब हम लोग आ चुके हैं लघु उत्तरीय क्वेश्चन में। अब यहाँ पर देखिए दूर दृष्टि दोष क्या है, ये क्वेश्चन आप पेपर उठाकर देखोगे तीन साल के तो लगातार यह क्वेश्चन पूछा गया है। दूर दृष्टि दोष क्या है, इसे किस प्रकार संशोधित किया जा सकता है, आवश्यक किरण आरेख भी बनाइए, यानी कि जो किरण आरेख आवश्यक होता है आपको संशोधित करने के लिए उसको भी आपको बनाकर दिखाना है, ठीक है। यहाँ पर आपको चार नंबर मिलेंगे, अति लघु उत्तरी के लिए चार नंबर मिलेंगे, ठीक है। और ऐसे ही आपके सभी जो है, ये आपका फिजिक्स का क्वेश्चन हो गया, ऐसे ही आपके कुछ केमिस्ट्री के क्वेश्चन आएंगे, कुछ बायो के, ठीक है। एक तार के सिरों पर 1.5 वोल्ट विभवांतर लगाने पर 0.5 एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित होती है। यदि तार की लंबाई तीन मीटर और अनुप्रस्थ काट छः गुणे दस घाते माइनस सिक्स मीटर हो तो इसके प्रतिरोधकता की गणना कीजिए। तो ये क्वेश्चन भी बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है, थोड़ा सा आप लोग न्यूमेरिकल भी ये भी आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा मैंने पेपर में आप लोगों को ये पेपर में देखा तो तीनों साल के पेपर में ये क्वेश्चन जो है दिया हुआ है, तो इसको तैयार कर लीजिए।
ओम का नियम तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप लोग देख ही रहे हो ओम का नियम कितना इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप लोग तैयार कर लो। वैद्युत परिपथ की सहायता से इसका सत्यापन कैसे करते हैं। 250 वोल्ट तथा 5 एम्पियर फ्यूज वाले परिपथ में 25 वाट के कितने बल्ब जल सकते हैं? क्या पूछा जा रहा है? 250 वोल्ट तथा 5 एम्पियर फ्यूज वाले परिपथ में 25 वाट के कितने बल्ब जल सकते हैं? ये भी आप लोग एक नज़र दौड़ा लीजिएगा, ठीक है। एक मोमबत्ती किसी पर्दे से 90 सेमी की दूरी पर रखी है। 20 सेमी फोकस दूरी का एक उत्तल लेंस मोमबत्ती और पर्दे के बीच कहाँ रखें? मोमबत्ती का वास्तविक तथा छोटा प्रतिबिंब पर्दे पर स्पष्ट बन जाए, ऐसा जो है कहाँ रखें कि मोमबत्ती का वास्तविक तथा छोटा प्रतिबिंब पर्दे पर स्पष्ट रूप से बन जाए, ठीक है। इसको भी तैयार कर लीजिएगा। अभी आप लोगों के पास रात भर का समय है, आसानी के साथ आप लोग तैयार कर सकते हो। और तैयार करने के बाद आप जाना, पेपर देकर आना, फिर जाके आप सो जाना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन पेपर में 95 फोड़ना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन में हम लोग आ चुके हैं, दीर्घ उत्तरी का महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कुछ पांच क्वेश्चन मैं आपको दीर्घ उत्तरी का दे रही हूँ, बस उसको एक नज़र दौड़ा लीजिएगा बस। दिष्ट धारा जनित्र का सिद्धांत समझाइए तथा इसकी कार्यविधि का सचित्र वर्णन कीजिए। यहाँ पर आपको सात नंबर मिलेंगे। सचित्र वर्णन यानी कि चित्र बनाकर आपको उसके बारे में लिखना है। ग्लेशियल एसिटिक अम्ल क्या है? एसिटिक अम्ल की चार अभिक्रियाओं का रासायनिक समीकरण देखिए, सात नंबर यहाँ पर भी मिलेगा। अगला जो है नामांकित आरेख खींचकर किसी वैद्युत मोटर का सिद्धांत एवं कार्यविधि स्पष्ट कीजिए, इसके लिए भी सात नंबर मिलेगा। यहाँ पर पांच क्वेश्चन जो मैं आपको दे रही हूँ इसके लिए सात नंबर मिलेगा। अब यहाँ पर देखिए एक न्यूमेरिकल है, दो बल्ब जिनमें से एक पर सौ वाट, दो बल्ब जिनमें से एक क्रम में जुड़े हैं, विद्युत में से कितनी धारा ली जाएगी? प्रत्येक बल्ब का प्रतिरोध उनका तुल्य प्रतिरोध तथा उनसे ली गई अलग अलग धारा का मान बताइए। अलग अलग धारा का आपको मान बताना रहेगा। अगला जो लास्ट क्वेश्चन है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियमों को लिखिए। इस सिद्धांत पर आधारित एक डायनेमो का सचित्र कार्यविधि समझाइए, ठीक है। यहाँ पर आपको डायनेमो का सचित्र यानी कि चित्र बनाकर कार्यविधि आपको समझाना है। तो सारे important question यहाँ पर मैंने दे दिए हैं। ये सारे क्वेश्चन आप लोग आज रात को ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। अगर जो तैयार किया हुआ है उसका एक बार रिवीजन कर लीजिएगा। जिनका बिल्कुल नहीं तैयार है वो एक नज़र ज़रूर देख लेंगे। क्वेश्चन बैंक लिए होंगे आप, Vidya question bank, Rajiv question bank, जो भी क्वेश्चन बैंक लिए हैं सभी में ये क्वेश्चन है, तो आप लोग उसको एक नज़र दौड़ा लीजिए, ठीक है। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और भी important question पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।